तो हमारी pattern की इस class में हम बात कर रहे है mathematical functions हमने इससे पिछली वीडियो में आपके साथ बात की थी mathematical operation हमने बात किये थी plus minus divided और बागी और भी operators की मदद से किस तरह से आप mathematical calculation कर सकते हैं अब बात करते हैं कुछ mathematics की formula तो mathematics का formula लगाने से पहले आपको import math करना होगा जैसे के मैंने यहाँ पर लिखा import math इसे क्या हुआ कि math की जो module है हमने इसको call कर लिया उसके बात असानी से मैं दे सकता हूँ जैसे की x equal to हमने यहाँ पर लिखा math और math में हमने क्या दे दिया हमने math में डाल दिया square root square root और उसमें हमने मालेचे 16 दे लिया तो इस 16 का square करके दे देगा आप यहाँ पर देख सकते है कि print print में मैंने x किया और यहाँ जब इसको हम run करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर यह आपका 4.0 आ गया तो हमने square से इसका निगा लिया लेकिन क्या यह तरीका है या कुछ और तरीका भी हो सकता है देखेंगे आप इसको इस तरह से भी कर सकते हैं कि import math as m जहाँ पर मैंने math.square किया है वहाँ पर हम m.square करेंगे तो अगर मान लीचे मुझे कुछ और निकालना है यहाँ पर मैंने लिए देते हैं y equal to m.square और इसके जगा पर मैं 25 कर दिया और मैं यहाँ पर y को लूँ तो यह आप का y कमाना जाएगा रन करते हैं यह देखे 5 आगया तो इस तरह से आप इसके यूज कर सकते हैं यह आप इस तरह से भी import कर सकते हो आप लिख सकते हो कि from math इंपोर्ट इंपोर्ट करना था इंपोर्ट इंपोर्ट तो हम इस तरह से भी इसका इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ पर डारेक्ट हमें स्क्वार्ट लिख देंगे यहाँ पर लिखने की जरूत नहीं परेगी इसक्वार्ट डारेक्ट स्क्वार्ट लिख सकते हैं मतलब की फीर में एम डॉट स्क्वार्ट करने की जरूत नहीं है जैसे कि मैं यहाँ पर यहीं पर मैं लिख दूंगा स्क्यू आर्ट देखें स्क्वार्ट और यहाँ पर मैं 86 कर सकता हूँ यह तरीका है कि आप किसी भी फंक्शने मैथ फंक्शन को कुम कॉल कर रहे हैं आप और भी जितने भी फंक्शन से इसकी तरह से आप कॉल कर सकते हैं सिंपल अब जैसे कि इसमें अब बात करें कि मैथ के और फॉर्मूला होते कितने तरह के हैं जैसे कि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर सेल यहाँ पर मैंने यहाँ पर कर दिया अब बड़ सेल थो हमने इंपोर्ट किया ही नहीं तो यहाँ पर M. करना पड़े हैं यहाँ फिर कर दिजिए सेल और सेल के अंदर में मैंने यहाँ पर दे दिया मान लेजिए 560, हमने यहाँ पर दिया 100 तो यह क्या आएगा चलिए एक पर देखते हैं कि यह रिजल्ट क्या देता है फिर मैं समझाता हूँ आपको क्या कि यह फार्मूला करता गया इसमें एक्सल की सैल की तरह नहीं है मैं यहाँ पर दो प्रवाइंट फाइव तो यह आपका 6 आएगा यह आपका 5 आया सॉरी इन नीरेस्ट दिखाता है एक्सल में कहा था कि डेस्मल नहीं नंबर को सॉट करते पर यहाँ पैसा नहीं है इन नीरेस्ट आपको दिखाता है लेकिं यह हमेश्चा अपर में दिखाएगा तो सेल इकोल टू करूँ फ्लोड एक फॉर्मुला आता है आपका फ्लोड का ने फ्लोड का एफ एम डॉट फ्लोड करना पड़ेगा एम डॉट फ्लोड अब इसमें मैं अगर करता हूं 4.5 तो हमेशा नीचे की देता देगा देखें कि यहाँ पर इसल्ट का आएगा आएगा आप आपका तो हमेशा नीचे कर देता राउंड की तरह समझें कि वर्क करता एक दम है उसके बाद आता है फार्मुला डिगरी का अगर मैं एक फॉल टू यहाँ पर डिगरी एम डॉट डॉट इगरी अब यहाँ पर हम डिगरी देंगे कोई भी एंगल देंगे डिगरी का जिस का X इंगे αυτό हम करते हैं कि एकवल के इट को टू अम डों कि कटेंगे डिएंग और यहाँ पर रेडियन स में हम यहाँ पर अपना अग डालते एडियन का फॉर्मुला जिसरी की मैं डाल ्दिया 1 0 1 0 0 202 1 0 100C का रिदियन दिखा जाबार कुदा है कि इस आय एंस तैक जीन औ में मैं कर जैटा हूँ X तो आप देखेंगे कि आपका साइण का जो आता है वेलू हो आएगा Is is j wings करिथे यहां पर पर ईंपोर्ट मैं करके धिपाइन कर लिया होगा है इसलिये चितने फारमली की Zusरूरत हो फारमली इस stirत यहां पर कॉमा कॉमा करेंगे इंपोर्ट के लिए तो फिर आपको विरेबल को कॉल करने की जरुरत नहीं होगा तो यहां पर 0.50 का देता हूँ तो इसका जो है रेडियंस निकाल के देदेगा आप उसके बाद साइन हो गया तो जहे सी बाद है यहां पर कॉस का जो मान है को कॉस का मान है उसी तरह से आपके आथा है qui a यहां तो उसके बाद यह आपका आता है यह एक्सपी डालना चाहते हो डाल सकते हो अपना जो वैल्लू है जो भी आप डालना चाहते हैं अलाकि मैथ फॉर्मूला है उतना यूज होता नहीं है लेकिन इसका इस्तमाल आप कर सकते हैं अब इसी में आता है flott a v s हम f equal to F a vs flot a vs होता है उसको भी रेख लेते हैं flott a vs में अगर मैंने value माइनस में डाला तो plus में रिटर्न करेगा जी हा अगर हमने minus में तो plus में रिटर्न करेगा अबस्लूट करते हैं महींद आप वो बैलू प्लस तो प्लस में रहेगा माइनस आपका माइनस में रहेगा तो basically इसका यह विग अग्सल में भी करते हैं का तो प्लस प्लस में रहेगा और एविएस एविएस में रहेगा उसके बाद आता है तो ऐसे मैंने यहाँ पर यू इक्वाल टू हमने कर दिया कि एम डॉट कि यह मैंत कर देते हैं डॉट कि एक्टोरियल को एम यहाँ पर मैं डिफाइन कर दिया नहीं से कंशुज हो गया इसलिए यहाँ पर नीचे अरर भी आ है कि तो आप इसका ध्यान रखेंगे कि एक बिरेवल एक ही जगह यूज होता है दो जगह यूज नहीं होता है कि तो यहां हम टरी ले टे हैं अगर तो यह लेके छो टकी जितने भी है सबको टरी लिस ये देगा उसके वादा आता है मोड थिक्टोरियल मोड कराते हैं तो मैं यहाँ पर एक्वल टू एसमोर का फॉमला लगाते हैं कि मूड का फॉर्मुला जैसे मैंने फॉदा अगर हमने फाइब से मल्टिपलाई किया इसका रिटर्न क्या आएगा मोड है इसका mode आएगा 3, तो f mode में क्या होगा कि आप 14 point भी दिया सकते, 30 points भी decimal को भी accept कर लेगा, इसलिए f mode कहा जाता है, ऐसे आती f sum, f sum मतलब कि अब मैं यहाँ एक equal to f math, अच्छा इसमें हमने open math नहीं लगाया, यहाँ math जरू लगाईएगा, math dot, और नीचे भी हम सेम करेंगे, f equal to math dot, हम करेंगे f sum, sum और यहाँ पर अब value देदेजिए, इतने value को sum करना है, decimal है, decimal चलेगा, और normal है, आपका normal चलेगा, इस सब को sum करतेगा, इस तरह से आप sum कर सकते हैं, sum के बाद यहाँ पर एक mode का भी formula आता है, जो कि numbers को करता है, जैसे कि f equal to, हमने m dot, हमने यहाँ पर mode का formula लगा दिया, mode, mode भी है, mode f भी है, mode f है, mode f होता है, mode f में, मैं same चीज़ है, कि अगर मैं 2.56 दिया, तो यह मुझे return करेगा, 0.56, तो decimal है, उसको अलग कर देगा, और number को अलग कर देगा, दोनों का अलग return करेगा, ऐसी आपका log है, square t है, power है, और मैं यहाँ equal to, m dot p, ow कर दूँ power, और मैं इसमें करता हूँ कि मैं 10 को 2 से करूँ, यह आपको 10 square निकाल के देदेगा, 10 को 2 से करूँगा, 10 square निकाल के मुझे देदेगा, उसी तरह से अगर मैं gcd करूँ, जैसे कि g equal to m dot gcd, यह होता है greatest common divider, जी हाँ, greatest common divider, तो मैं बोलूँ कि 5 और 25 का common divider क्या है, तो यह आजएर सी बात है, 5 आएगा, 5 आएगा यहाँ पे, उसके लबाब कुछ और भी है, जैसे कि pi, pi अगर लगाते, pi तो pi के मान देदेगा, इसका यूज हम लोग यहाँ पे करते हैं, तो इस सारे को आप अपने आगे चलके, जो हमारी mathematics की, हम लोग जो programming करेगा, उसकी mathematics में सारे code को हम discuss करेगा, तो मिलते हैं अगली वीडियोज में, दोलिए हैं है अगली कुछ और हैं online YouTube में सारे कि वीडियोज सारे करेछ़। और शरे कुछ झाली में, पुछी है, अका यूज हां हम लोग Чणितलई आज है